नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि लाइप्रेड फोर एमजी टैबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है लाइप्रेड फोर एमजी टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और लाइप्रेड टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और लाइप्रेड टैबलेट को लेते समय क्या क्या सावधानिया रखनी चाहिए और यहाँ भी डिसकस करेंगे कि लाइप्रेड टैबले दवा है। लाइप्रेड टैबलेट का उप्योग अस्थमा होने पर, नजला होने पर, एलर्जी होने पर, आस्टियो आर्थराइटिस होने पर, रूमेटोइड अर्थराइटिस होने पर, लूपस होने पर, मल्टिपल स्क्लेरोसिस होने पर, कोई आटो इम्यून डिजीज हो त्वचा पर कोई एलर्जी होने पर और त्वचा पर खुजली होने पर आधी कंडिशन्स में भी लाइप्रेड टैबलेट का उप्योग किया जाता है। ओर्गन ट्रांस्प्लांट के बाद भी डॉक्तर लाइप्रेड टैबलेट को लेने की सलाह दे सकते हैं। हमारे शरीर में ओर्गन ट्रांस्प्लांट जैसे लिवर या किड्नी ट्रांस्प्लांट के बाद इस बात की संभावना बहुत ज्यादा होती है कि हमारा शरीर ट्रांस्प्लांट किये गए ओर्गन को रिजेक्ट कर दे। इसलिए और्गन रिजेक्शन से बचने के लिए डॉक्तर इम्मूनोसप्रेसिव दवाओं के साथ लाइप्रेड टैबलेट को भी लेने की सलाह दे सकता है। लाइप्रेड टैबलेट शरीर के इम्म्यून सिस्टम को कमजोर करती है। जिसकी वजह से हमारे शरीर का immune system transplant किये गए organ को reject नहीं कर पाता है और transplant किया गया नया organ आसानी से काम कर पाता है लाइप्रेडी टैबलेट शरीर में inflammation यानी सूजन को कम करती है इसलिए इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी conditions है जिनमें आपका डॉक्टर लाइप्रेडी टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे की लाइप्रेडी टैबलेट की वज़ह से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं अगर आप लाइप्रेडी टैबलेट का सेवन लंबे समय तक या ज्यादा डोज में करते हैं तो लाइप्रेड टैबलेट की वज़े से साइड इफेक्स होने का जोखिम भी अधिक हो जाता है। अगर आपका डॉक्तर आपको लाइप्रेड टैबलेट को केवल एक या दो सप्ताह के लिए लाइप्रेड टैबलेट को लेने की सलाह देता है। तो साइड इफेक्स होने का जोखिम भी कम ही होता है। लाइप्रेड टैबलेट की वज़े से उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, सिर्दर्ध होना, पेट में बेचैनी होना, घबराहत होना, और स्वभाव चिडचिड़ा हो सकता है। वर डिप्रेशन भी हो सकता है। इसके अलावा लाइप्रेड टैबलेट की वज़े से चक्कर आना, शरीर में ठकान होना, भूप का बढ़ना, वजन का बढ़ना वर नींद ना आने की समस्या भी हो सकती है। कुछ व्यक्तियों में liksom tablet की वज़ा से हाथों व पैरों में सूजन भी हो सकती है और máspaticiomeं दर्द हो सकता है. लंबे समय तक like-up tablet को लेने से चरीर की immunity कमजोर हो सकती है, लंबे समय तक like-up tablet का सेवन करने की वज़ा से liver damage व औस्योपोरोसिस हो सकता है. Osteoporosis एक हड्डियों का रोग है जिसमें शरीर की हड्डियां बहुत ही कमजोर वा अंदर से खोखली हो जाती है और हलके से प्रेशर या गिरने की वज़े से भी हड्डियों में फ्रैक्चर हो सकता है लाइप्रेड टैबलेट की वज़े से ब्लड शुगर लेवल अधिक हो सकता है और डाइबिटीज होने का जोखिम भी अधिक हो जाता है लाइप्रेड टैबलेट की वज़े से शरीर की घाव भरने की क्षमता कम हो सकती है और कोई चोट लगने के बाद घाव को भरने में लंबा समय लग सकता है लंबे समय तक लाइप्रेड टैबलेट का सेवन करने से आँखों में कैट्रेक्ट या ग्लुकोमा हो सकता है जिसकी वज़े से आँखों की देखने की दृष्टी कम हो सकती है लंबे समय तक लाइप्रेड टैबलेट का सेवन करने से शरीर की तवचा पतली हो सकती है और तव का लेवल कम हो सकता है लाइप्रेड टैबलेट की वज़ा से गर्दन चेहरे पेट और शरीर के अन्य हिस्सों में असामान्य रूप से फैट का जमाव हो सकता है जिसकी वज़ा से चेहरे पेट या शरीर के अन्य हिस्सों में सूजन हो सकती है लाइप्रेड टैबलेट को बच सकती है और महिलाओं में चहरे पर भी बालों की ग्रोथ अधिक हो सकती है इसके अलावा महिलाओं के मासिक धर्म अनियमित हो सकते हैं अब हम दिसकस करेंगे की लाइप्रेडी टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए TB होने पर, Diabetes होने पर, Viral या Fungal Infection होने पर, Thyroid की बीमारी होने पर, पेट में अलसर होने पर, Kidney या Liver की कोई गमभीर बीमारी होने पर, Osteoporosis होने पर और Myasthenia Gravis होने पर आधी कंडिशन्स में LaiPred Tablet को बहुत ही सावधानी से दिया जाता है। इसलिए इन कंडिशन्स में डॉक्तर की सला के बिना LaiPred Tablet को नहीं लेना चाहिए। इसलिए डॉक्तर की सला के बिना LaiPred Tablet को लेना शुरू नहीं करना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि LaiPred Tablet की वजह से होने वाले साइड इफेक्स को कैसे कम किया जा सकता है। LaiPred Tablet की वजह से होने वाले साइड इफेक्स को कुछ बातों का विशेश ध्यान रखकर कम किया जा सकता है। LaiPred Tablet की वजह से हड़िया कमजोर हो सकती है। इसलिए हड़ियों को मजबूत बनाये रखने के लिए आपको कैल्शियम से भरपूर खाद्यय पदार्थों जैसे दूध, दही, सोयाबीन वपनीर आदी का सेवन अधिक मात्रा में करना चाहिए। या आप कैल्शियम और विटामिन D के सप्लिमेंट्स भी ले सकते हैं। इसके अलावा कच्चे फलों, सबजियों का सेवन अधिक मात्रा में करना चाहिए। और हर रोज एक्सरसाइस करनी चाहिए। विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आपका लाइप्रेड टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है, तो आप कमेंट करके पुछ सकते है अपको पोन आपका लाइब मुग प्लाइब आपका लाइब रिएीग novAC भी विडियो के का लाइब हैपका लाइब आपका लाइबल today